जय हिंद दोस्तों, hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में अपन बात करने वाले हैं DVE versus BGR के बीच में जो मुकाबला होने वाला है उसके बारे में। आप सभी को जानते होंगे कि आईपीएल का मैच शुरू हो चुके हैं। ज़्यादातर यूजर्स का या ज़्यादातर जो भी वीडियोज बनाने वाले हैं उन सभी का ध्यान अभी आईपीएल के मैचेज पर है, इसलिए ये t10 मैच आपके लिए जैकपॉट साबित होने वाले हैं, क्योंकि इनकी तरफ किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा है, क्योंकि सभी ड्रीम सभी आईपीएल की तरफ ध्यान दे रहा है। इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से देखना, ये मैच आपके लिए जैकपॉट मैच रहने वाला है। और जैकपॉट मैच क्यों रहने वाला है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में ही आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हम आपको इस मैच की पूरी डिटेल से बताएंगे और आपको बेस्ट हम बेस्ट देने की कोशिश करेंगे और जैकपॉट मैच कैसे है उसके बारे में भी इस वीडियो के अंतर्गत बात करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और हाँ, अभी तक आपने हमारे Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो Telegram channel को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में भी आप हमारी लिंक देख सकते हो। और हमने सारे t10 के जो भी मैच कवर किए हैं सभी में क्लीन स्वीप मारे, सभी मैच में अल्ट्रा क्लीन स्वीप मारे। चाहे एक बार जाकर आप हमारे टेलीग्राम पर जाकर देख सकते हो। अब देख सकते हैं लास्ट मैच में DVR और BGR की प्लेइंग 11 क्या थी। यहाँ पर देख सकते हो लास्ट मैच में कौन प्लेयर कहाँ पर खेलने के लिए आया था। रोमन पियरे, इसका ध्यान रखना है आपको। डी ब्राउनी का ध्यान रखना है, डब्ल्यू हार्पर, के कुट्टे, के डेम्बर, के विलियमसन, इन सभी को आपको ध्यान में रखकर चलना है कि कौन कहाँ पर ओपन करने वाला है। और ये मैच होने वाला है 30 मार्च, आज रात 12 बजे की ये मैच होने वाला है विंसेंट ग्राउंड में। पिच रिपोर्ट के बारे में बात करें तो इसमें इस पिच पर बहुत सारे मैचेस खेले जा चुके हैं विंसी प्रीमियर लीग के लिए, इसलिए अब ये पिच थोड़ी थोड़ी स्लो होती जा रही है। इसलिए अब यहाँ पर बॉलर्स को भी अच्छी खासी मदद मिल रही है, बैट्समैन को इतना मदद नहीं मिल पा रहा है जितना बॉलर्स को यहाँ पर मदद देखने को मिल रही है। तो आप यहाँ से बॉलर्स को अच्छा एडवांटेज पा सकते हो। यहाँ पर एवरेज स्कोर 70 से 80 ही बन पाता है। अब पहले बात करें DVE team की अपडेट के बारे में, तो इनकी तरफ से ए अथांजे और एल जेम्स ओपन करने वाले हैं। एल जेम्स लास्ट मैच में ही ओपन करने आए थे, उससे पहले ये फोर्थ या फिफ्थ पोजीशन पर बैटिंग के लिए आते थे, ठीक है। सिमारू होपर्स लास्ट दो मैच में अच्छे परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं और आपके लिए अच्छे खासे पिक रहने वाले हैं। रोमन पियरे फोर्थ नंबर पर और डेवन ब्राउन ने 5 नंबर पर बैटिंग करने के लिए आने वाले हैं, ठीक है। इनकी तरफ से एस विलियमसन और डी मार्टिन पेस अटैक लेकर के चलने वाले हैं। अब इनकी तरफ से दूसरी टीम BGR team के बारे में बात करें तो आंद्रे फ्लेचर और एस ब्राउन ने ओपन करने वाले हैं। Andre Fletcher top most fantasy point देकर गए थे इस सीरीज में। के विलियमसन इस टीम को लीड करने वाले हैं। W Harper one down batting के लिए आएंगे तथा विकेट कीपिंग भी आपको करते हुए नजर आ जाएंगे, ठीक है।
और के कोटे और के देम्बर, देखिए को के कोटे उससे पिछले मैचों में के कोटे के बॉलिंग नहीं दी जा रही थी, लास्ट मैच में पूरे दो ओवर डाल रहे हैं और उसके अलावा फोर्थ नंबर पर बैटिंग के लिए भी आ रहे हैं। के डैम्बर के बारे में बात करें, के डैम्बर आपको दो ओवर डाल देंगे यदि फर्स्ट पहला ओवर में इन्होंने कम रन दिए, यदि पहले ही ओवर में पिटाई हो गई तो ये एक ही ओवर डालेंगे। उसके अलावा फिफ्थ नंबर पर बैटिंग, बैटिंग से आप इससे इतना वो आस मत लगा के चलना। यहाँ पर पेसर्स को ज़्यादा रोल रहने वाला है और BGR की टीम यहाँ पर फेवरेट रहने वाली है। चलिए अब आपको dream11 team की तरफ लेकर चलते हैं कि कौन से प्लेयर्स का क्या रहा है परफॉर्मेंस। देख लिए डब्ल्यू आर पर सिलेक्शन परसेंटेज देख लिए बंदे का बीस परसेंट है, ठीक है। ये कैसे देता है एक मैच में, देखिए आप यहाँ पर परफॉर्मेंस देखिए पचपन एक पच्चीस बारह, तो आपको एवरेज बीस से पच्चीस पॉइंट देके जाएगा क्योंकि विकेट कीपिंग भी आपको करता हुआ नज़र आ जाएगा इस मैच के लिए। एल जेम्स आपके लिए अच्छा खासा pick, one down plus wicket keeping अच्छे पॉइंट देकर जा सकता है आपको और लास्ट मैचेस से अच्छे पॉइंट्स देकर जा भी रहा है, देख लीजिए आप। तो आपके लिए एल जेम्स अच्छे पिक है और एस ब्राउन ओपन करेंगे, इसमें कोई वो संशय है ही नहीं, तो आप एस ब्राउनी के साथ भी आपको जाना है। आंद्रे फ्लेचर और ए अथांजे आपके लिए अच्छे खासे पिक बन जाएंगे, दोनों आपके अपोनेंट की टीम में भी रहेंगे। आर पियरी आप एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हो, लगभग फिफ्थ पोजीशन पर बैटिंग के लिए आएंगे, कुछ इस सीजन में कुछ अच्छा करके दिया नहीं है तो आप इन्हें छोड़कर इनसे दूरी बनाकर ही रखिए। के डम्बर भी वही है, यदि आर पी की अर्थात डी वी की फर्स्ट बैटिंग आती है तो आप इन्हें जरूर ट्राई करना। के डम्बर आपको एक से दो ओवर डालते हुए नजर आ जाएंगे और एक दो विकेट भी ले जा सकते हैं और फिफ्थ नंबर पर बैटिंग के लिए भी आ जाएंगे। तो आप सब देख सकते हो चालीस बयालीस पॉइंट देकर जा रहे हैं हर मैच में। बात करें ऑलराउंडर में तो सीमानु हुपर्स आपके लिए अच्छे खासे पिक होंगे क्योंकि थर्ड नंबर पर वन डाउन बैटिंग के लिए आएंगे और दो मैचों से अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नज़र आ रहे हैं आपके यहाँ पर। के कोटे लास्ट दो मैचों से ये भी थर्ड नंबर पर बैटिंग के लिए आ रहे हैं और उसके अलावा आपको दो और प्लस बैटिंग देने वाले हैं। डी ग्रीव्स लास्ट मैच में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिए थे और बॉलिंग भी पूरे दो ओवर डाल रहे हैं, तो आपके लिए ये भी डी ग्रीव्स भी मस्ट पिक रहने वाले हैं। उसके अलावा डी ब्राउनी, डी ब्राउनी भी आपको फोर्थ पोजीशन पर दिख जाएंगे। देखिए इनके पॉइंट भी अच्छे दे रहे हैं, लास्ट मैच को छोड़कर हर मैच में चालीस बयालीस पॉइंट देकर जा रहे हैं। चाहो तो आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हो। सिमामू हुपर्स की जगह बजाय आप चाहे उन्हें भी ट्राई कर सकते हो। सिमानू हुपर्स को छोड़कर एक टीम में आप डी ब्राउनी को एज ए यूज कर सकते हो, लेकिन अभी मैं एस हुपर के साथ ही जाना पसंद करूंगा। वैसे डी ब्राउनी आपको और भी डालते हुए नजर आ जाएंगे। क्रेसरिक विलियमसन आपके लिए must pick. L Wilson last matches से इन्हें बॉलिंग नहीं दी जा रही है दो मैचेस से, तो आप इन्हें छोड़कर ही चले। एल एडवर्ड आपको बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन अभी कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देखे गए। एस विलियमसन बहुत ही शानदार गेंदबाज है, टैलेंटेड गेंदबाज है और अच्छा विकेट लेकर जा रहे हैं। और डी मार्टिन आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए नज़र आ जाएंगे, तो आप इन्हें भी ज़रूर एक बार ट्राई करना। आप और किन्हें ट्राई कर सकते हो, कुछ टीम में आप डब्लू हार्पर के साथ जा सकते हो, ठीक है।
कुछ में आप आर पी आर ए को तो चाहो तो ट्राई कर सकते हो, के डैम्बर की बजाय आर पी आर ए को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और ऑलराउंडर में एस ऊपर की बजाय आप डी ब्राउने को ट्राई कर सकते हो। जो मैं कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ उन्हें आप एक बार ध्यान से देख लेना। उसके अलावा एस विलियमसन, डी मार्टिन ये दोनों अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो आप इन्हें छोड़ने का रिस्क कैसे ले सकते हो। मेरे को जहाँ तक लगता है नया भी लो तो ठीक रहेगा आपके लिए। क्रैसरिक विलियमसन सभी बेस्ट पॉइंट दे रहे हैं, चाहो तो आप यहाँ पर एक ऑलराउंडर को कम करके यहाँ से एल एडवर्ड के साथ जा सकते हो, और कोई मैं आपको देने वाला नहीं हूँ कि आप और इन्हें ले। ए अथांजे या ए अथांजे को आप कैप्टनसी देना क्योंकि आपको दो ओवर की पूरी बॉलिंग करके देंगे। उसके अलावा आंद्रे फ्लेचर वीसी रहने वाले हैं अभी हमारी टीम के अंतर्गत, ये टीम रहने वाली है। चाहो तो आप कैप्टनसी के अदर ऑप्शन डी ग्रीव्स हो गए, यहाँ से एस ब्राउन चल गए तो अकेले ही बहुत है, और उसके अलावा डी मार्टिन डेथ में डालते हैं। इन प्लेयर्स को भी आप रोटेट करके कैप्टन वीसी दे सकते हो। ये अभी हमारे फाइनल टीम रहने वाले है। इस मैच का जो फाइनल अपडेट होगा वो हमारे Telegram channel पर मिलेगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और हाँ Telegram channel पर जुड़ना ना भूलेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।